तो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है career couch with Shubhankar पर। जैसे जैसे एक के बाद एक एपिसोड्स हम आपके सामने लाते जा रहे हैं, हम लोग कई विषय पर हम लोग बातचीत कर चुके हैं और इसी के चलते कई बार हम लोगों ने पृथ्वी के ऊपर बातचीत की, हम लोगों ने कई जगह इस बात पर चिंता व्यक्त की, हम लोगों ने प्रदूषण के ऊपर चिंता व्यक्त की। हम लोगों को ये लगा था कि भाई प्रदूषण के ऊपर कोई बातचीत क्यों नहीं होती, इसके ऊपर चर्चाएं क्यों नहीं होती। कई ऐसे हमारे पास क्वेरीज आते थे जो कि जियो साइंसेस के ऊपर थे, जो कि Geology के बारे में जानते जानना चाहते थे। तो दोस्तों, आज जियोलॉजिकल सर्वे या अगर मैं भूविज्ञान की बात करूं तो भूविज्ञान से जुड़े आज हमने एक ऐसे गेस्ट को अपने स्टूडियो में बुलाया है जिन्होंने कि पृथ्वी के जो एक ध्रुव को, हमारा उत्तरी ध्रुव जो है, वहाँ पे जो एक्सपेडिशन भेजा गया था भारत की तरफ, जो सबसे पहला एक्सपेडिशन था, उसके वो सदस्य रहे। ये एक जियोलॉजिकल साइंटिस्ट हैं। कई सम्मानित पुरस्कारों से, कई बड़े सम्मानों से इनको सम्मानित किया जा चुका है। इनको शिक्षा श्री सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है। हाल ही में इनको भूविज्ञान पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ। इनको इसी के साथ साथ जो है इनको ऐसे कई सम्मान कई अलग अलग प्रदेशों में मिल चुका है। तो आज वाकई हम बहुत गर्व की अनुभूति हमें होती है कि जब हम प्रोफेसर ध्रुव सेन सिंह जी को अपने स्टूडियो में हम जब स्वागत करते हैं तो आज हम बात करेंगे उनसे कि उनका जो एक्सपीरियंस था हमारे उत्तरी ध्रुव का, वो कैसा रहा। कई बच्चे ऐसा सपना देखते हैं जो कि हमसे पूछते हैं कि ऐसे एक्सपेडिशंस का हिस्सा कैसे बन सकते हैं, जो हमारे नासा के नासा कैसे पहुंच सकते हैं। हमारे कुछ बच्चों ने पिछली बार इसके ऊपर भी हमारे पास प्रश्न भेजे थे। तो जी हाँ, बात एक तरफ से सही है कि बहुत बिरले होते हैं वो लोग जिनको इस प्रकार के अपॉर्चुनिटीज़ उनको मिल पाती हैं, लेकिन कोशिश करने का नाम ज़िंदगी है और शायद इसके और भी कई आयाम हो सकते हैं और भी कई रास्ते हो सकते हैं जहाँ से कि आप ऐसी अपनी जो आपकी जो तमन्नाएं हैं, आपकी जो इच्छाएं हैं, जहाँ पे आप अपना जो वैज्ञानिक स्तर है उसको बढ़ाना चाहते हैं, उसमें कैसे करके इजाफा हो, आपको कौन सी शिक्षा ऐसी हासिल करनी चाहिए जिससे आप किस प्रकार से अपने जो आप अगर साइंटिस्ट बनने का सपना रखते हैं उसको कैसे साकार कर सकते हैं। तो आज बात करेंगे प्रोफेसर ध्रुव सेन सिंह जी के साथ इसी विषय पर। सो प्रोफेसर ध्रुव सेन सिंह साहब, बहुत बहुत स्वागत प्राइम स्टूडियो के इस मंच पर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और हमारा ये जो कार्यक्रम है career couch with Shubhankar, आज हमें वाकई बहुत गर्व हो रहा है आपको अपने स्टूडियो में स्वागत करते हुए।
Thank you.
आ, प्रोफेसर साहब, सबसे पहले आप जियो साइंसेस के साथ जुड़े हुए हैं, तो मैं सबसे पहले चाहूँगा कि हमारे जो छात्र दर्शक हैं उनको आप थोड़ा सा बताएं कि ये जो आपका सफ़र रहा बचपन से लेकर अब तक का, ये कैसा रहा?
देखिए, ये जो सब्जेक्ट है Geology भूविज्ञान, ये क्लास ट्वेल्थ तक नहीं है। ये ये सब्जेक्ट ग्रेजुएशन से ही इंट्रोड्यूस होता है और अभी भी उत्तर प्रदेश के सारे विश्वविद्यालयों में ये विषय नहीं है।
बिल्कुल। जी जी। नहीं है, बिल्कुल।
और अगर हम कॉलेज की बात करें तो सिर्फ तीन ही कॉलेज ऐसे हैं जहाँ पे कि ये विषय है।
जी।
तो हमें ये लगता है कि मुझे पर्सनली ये महसूस होता है कि जिस पृथ्वी के ऊपर के हम निवास करते हैं और उस पृथ्वी के बारे में हमें बहुत ही बृहद जानकारी नहीं होती है, तो ये एक ऐसा विषय है जो पृथ्वी के आंतरिक संरचना के बारे में, पृथ्वी की भौगोलिक संरचना के बारे में, पृथ्वी के ऊपर खनिजों के बारे में, पृथ्वी के पहाड़ और नदियों के बारे में, रेगिस्तानों के बारे में इतने विस्तार से बताता है कि हमें ये लगता है कि हर व्यक्ति को इसकी मौलिक जानकारी कम से कम जरूर होनी चाहिए।
जी जी। जी। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
जी
स्पेशली जब इतने सारे बदलाव आ रहे हैं, जहाँ पे हम लोग ग्लोबल वार्मिंग की तो एक बात होती है, साथ ही साथ एक और बात होती है सर, ये जियो प्रेसिपिटेशन की एक बहुत ज़्यादा बातचीत आजकल होती है।
जी जी।
कई आप विदेशी चैनलों पर देखें, आपने बी बी सी पर भी इस पर चर्चा हो रही है, आ, उस पर तो हम आएंगे ही, लेकिन उससे पहले हम ये चीज़ जरूर जानेंगे सर, ये जो हम लोग उत्तरी ध्रुव में या हमारा जो दक्षिण ध्रुव है यानी अंटार्कटिका में जो बार बार जो वहाँ पे जो रिसर्च वर्क होता है, इन रिसर्च वर्क की इतनी ज़रूरत क्या है? ये दोनों ध्रुव हमारे लिए ऐसे कौन से डेटाज हमें प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि हमारी कौन से ऐसा संरचना के बारे में हमको जानकारी इन दोनों ध्रुवों से मिलती है?
देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका ये, क्योंकि अंटार्कटिका जो है वो अगर हम बात करें तो वो दक्षिणी ध्रुव है और अगर हम आर्कटिक की बात करें तो वो उत्तरी ध्रुव में है।
जी।
तो अंटार्कटिका तो अपना देश नाइनटीन एटी थ्री एटी फोर से लगातार जा रहा है। वहाँ पे प्रोफेसर जेट कासिम साहब गए थे, उसके बाद से हर साल अपना देश जो है, अपने देश के वैज्ञानिक वहाँ जाते हैं और काम करते हैं।
जी। जी। जी।
दो हज़ार सात बहुत महत्वपूर्ण साल था क्योंकि दो हज़ार सात में I P C C की रिपोर्ट आती है और I P C C की रिपोर्ट आती है, चौथी रिपोर्ट आती है।
हम्म हम्म
I P C C की पहली रिपोर्ट भी थी, दूसरी भी थी, तीसरी भी थी, किसी को कुछ नहीं पता what was there in the first report, second and third report of I P C C.
exactly,
लेकिन जब चौथी रिपोर्ट आती है I P C C की, पूरे विश्व में तहलका मच जाता है, क्योंकि उस चौथी रिपोर्ट में यह बताया गया था कि ये जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है, ये जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ये मानव जनित है, इसमें मानव का बहुत बड़ा योगदान है और इसके कारण आने वाले दिनों में मौसम बदल जाएंगे, परिस्थितियां बदल जाएंगी, सारे के सारे वो ग्लेशियर्स पिघल जाएंगे, ग्लेशियर्स पिघलने के कारण समुद्र का जलस्तर बढ़ जाएगा, उसके कारण समुद्र तटीय देश डूब जाएंगे, बहुत से जीव जंतु, मतलब ऐसी भयावह स्थिति उत्पन्न की गई कि अपना देश ये सोचा कि हम अंटार्कटिका तो जाते हैं, अब उत्तरी ध्रुव आर्कटिक भी जाएं।
बड़ा हाथ है, बिल्कुल जी, मैप चेंज हो जाएगा। जी। बिल्कुल।
और दो हज़ार सात में ही पहला आर्कटिक अभियान दल गया। लकली मैं भी उसका एक सदस्य था और अपने देश के इतिहास में अपने देश का तिरंगा झंडा हम लोगों ने वहाँ पे फहराया था। फिर दो हज़ार आठ में भी जाने का सौभाग्य मिला जब अपने देश का वहाँ पे रिसर्च स्टेशन बन चुका था जिसका नाम हिमाद्री है।
जी
तो दो हज़ार आठ में हम लोग हिमाद्री में रहे और बचपन से जो सुना था ना कि ध्रुवों पे छः महीने के दिन और छः महीने की रात होते हैं, तो वो मैंने कभी रात नहीं देखी।
जी जी, आपने देखा।
एक महीने तक मैंने सिर्फ दिन ही दिन देखा, कभी सूरज नहीं ढला वहाँ।
हाँ, वाह, मतलब हम सिर्फ ये सिर्फ सपने में सोच सकते हैं एक ऐसी जगह जहां पे कि धूप कभी अंत ही नहीं होता होगा, सूरज हमेशा ऊपर, और साथ ही साथ जो मौसम है वहां पे इतनी ठंड मौसम, उसमें सर आप लोगों ने कैसे एग्जिट किया? क्योंकि आ, सबसे बड़ी बात है जब आप हिमाद्री की बात कर रहे हैं, जो हम लोगों ने नाम दिया अपने सेंटर का, जहाँ पे उत्तरी ध्रुव में जहाँ पे हम लोगों ने अपना रिसर्च सेंटर बताया, सर बहुत तेजी से कह, कहते हैं कि उत्तरी ध्रुव बहुत तेजी से पिघल रहा है, सबसे पहले वो जो है हमारे मानचित्र से गायब हो जाएगा। तो सर इसमें क्या ये जो पूरी जो रिसर्च वर्क चल रही है, क्या कहीं पे हम लोग इसको कंट्रोल कर पा रहे हैं या कर पाएंगे?
ये आपका फिर बहुत अच्छा प्रश्न है और हमें लगता है कि जब से ये पृथ्वी बनी है दो चीजें चला करती हैं।
जी जी
आदमी तो अभी आया है,
जी जी,
तीन सौ साल पहले उद्योग धंधे आए हैं, आदमी दस हजार साल पहले आया, सिंधु घाटी सभ्यता के पहले कोई सभ्यता नहीं थी।
सभ्यता नहीं थी, बिल्कुल सही बात।
लेकिन ये पृथ्वी तो चार पॉइंट छह बिलियन ईयर्स पुरानी है और as a student of geology जब हम देखते हैं तो ये देखते हैं कि ये जलवायु पृथ्वी के इस चार पॉइंट छह बिलियन ईयर्स में बहुत बार बदली है और तब बदली है जब आदमी नहीं था।
जी। जी,
इसका मतलब यह है कि ये पृथ्वी में जलवायु तब भी बदली है जब पृथ्वी पे आदमी नहीं था, कभी गर्म, कभी बहुत ठंडी, कभी बहुत गर्म, कभी बहुत ठंडी।
बिल्कुल सही बात है।
इसका मतलब यह है कि ये एक चक्रीय प्रक्रिया है जलवायु परिवर्तन।
जी जी।
ठंडा भी खूब होता है, गर्म भी खूब होता है, ठंडा भी खूब होता है, गर्म भी खूब होता है, एक चक्रीय प्रक्रिया है।
जी
हाँ, जब से मानव आया है, मानव ने अपनी गतिविधियों से इस जलवायु परिवर्तन की दर को प्रभावित किया है।
बिल्कुल।
अभी संभवतः इस पृथ्वी पे मानव नहीं होता तो मैं ये दावे के साथ बोल सकता हूं कि अब तक हम हिमयुग में प्रवेश कर गए होते, लेकिन ये मानव ही है जिसने कि इस प्रकृति को इस तरीके से मानवजनित गतिविधियों से बदल दिया है कि अभी हम हिमयुग तो छोड़ दीजिए, हर जगह यही चर्चा चल रही है कि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, बहुत तेजी से गर्मी बढ़ रही है और मानसून भी डिस्टर्ब हो गया, सारी चीजें डिस्टर्ब हो गई और आने वाले दिनों में ग्लेशियर्स पिघल जाएंगे, समुद्र का जलस्तर बढ़ जाएगा।
अच्छा, बदल दिया। <laughs> छोड़ दीजिए हम लोग। हाँ जी, सही बात है।
लेकिन अभी भी इतने शोधों के बावजूद भी कि इस जलवायु परिवर्तन में कितना रोल मानव का है और कितना रोल प्रकृति का है और कितना प्रकृति नियंत्रित करती है, कितना मानव नियंत्रित करता है, इसको कोई भी अभी अलग नहीं कर पाया है।
अच्छा, लेकिन इस बात से फिर तो फिर एक बात की और शंका पैदा होती है कि जहां पे हम ब्लैक होल्स की बात करते हैं, जब हम ये कहते हैं कि हमारे जो जो पॉल्यूशन जो हमारा, जैसे आपने कहा कि ये जो है ये हम ये this is human created, हमने जो परिवर्तन, हम जो डेवलपमेंट के नाम पर, जो टेक्नोलॉजी ग्रोथ के नाम पर जिस प्रकार से हमने प्रकृति का शोषण किया, उसकी वजह से बहुत सारी चीजों में बदलाव आया। यहाँ तक कि कहा जाता है कि ये जो ग्रीन हाउस में बदलाव आया वो तो सबसे ज्यादा हमारी वजह से आया कि जिस तरीके से कार्बन एमिशंस हुए उसकी वजह से इतना बड़ा चेंज आया, जलवायु का सबसे बड़ा परिवर्तन उसी वजह से है। लेकिन सर एक बहुत बड़ी बात है, जब आप इसको कहते हैं कि कितना प्रकृति की देन है, तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कुछ डिटोरेशन जो है वो नेचुरली भी होता ही जा रहा था।
देखिए, मैं एक लाइन बोलता हूँ, जो जलवायु परिवर्तन है ये तो हंड्रेड परसेंट प्राकृतिक है, मानव का उसमें कोई योगदान नहीं है।
जी।
लेकिन प्रकृति के ऊपर और इस पृथ्वी के ऊपर जो प्रदूषण है वो हंड्रेड परसेंट मानव जनित है, उसमें प्रकृति का कोई योगदान नहीं है।
जी जी।
क्योंकि प्रकृति ने इस पृथ्वी के ऊपर जितनी भी चीजें बनाई हैं वो सारी की सारी चीजें साम्यावस्था में हैं।
हम्म हम्म हम्म
अब उसमें हम जैसे वायुमंडल में हम कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ते हैं तो हम उसकी मात्रा बढ़ा रहे हैं, यह भी प्रदूषण है।
हम्म जी,
और वायुमंडल से हम कुछ ऐसे कारणों से ओजोन कम हो रही है, वह भी प्रदूषण है। तो मानव क्या कर रहा है कि प्रदूषण को उत्पन्न कर रहा है और वो प्रदूषण जो है वो जलवायु परिवर्तन का कारण बन रहा है।
बिल्कुल सही बात है, परिवर्तन का जी जी जी।
जी जी
लेकिन साथ में ये आ, सर थोड़ा सा और मैं जानना चाहूँगा, आप इतने बड़े साइंटिस्ट आज आप आए हैं तो आज बहुत कुछ सीखने का मन हो रहा है आपसे।
जी
सर अगर अगर की मैं बात कर रहा हूँ कि आ, अगर आज के दिन में जिस प्रकार से जो प्रदूषण था, जैसे कि पिछले दिनों में अभी जब आ, ये कोविड महामारी के में हम लोग जब चले तो क्या हुआ कि पूरी दुनिया कहीं थम सी गई थी, सारी इंडस्ट्रीज बंद हो गए थे, कुछ दिनों में हम लोग पूरे घर घर में पहुंच चुके थे और ये बात होती थी कि बाहर जो है प्रकृति अपने आप को इस समय रिवाइव कर रहा है। तो दो साल क्या प्रकृति ने कुछ रिवीजन देखा, कुछ ऐसी चीजें देखी जहां पे कुछ बदलाव आया जिससे हम लोग ये सोच सकते हैं कि कभी-कभी हम लोग डेवलपमेंट हॉलिडे में चले जाएं। डेवलपमेंट हॉलिडे मतलब एक ऐसी जगह हो जहां ग्लोबली हम लोग कार्बन एमिशन को वहां पे अगर हम स्थिर कर दें तो कहीं ना कहीं इसको रिवाइव होने का मौका मिलेगा, वापस प्रकृति अपने ढंग में ढल सकती है। क्या इसके कुछ उम्मीद वाकई जलती? क्योंकि ऐसे कुछ जो टॉपिक्स हैं ये कई हमने मैगजीन में पढ़ा, कई इस तरीके से न्यूज़ में उस समय कंटिन्यूअसली चल रहा था कि देखिए सिर्फ कोविड का एक अच्छा स्तर ये है, अच्छा जो पक्ष ये है कि भाई एक तरफ से प्रकृति अपने आप को रिवाइव करने की कोशिश कर रही है। ऐसा क्या सच है?
नहीं, ये बात तो निश्चित रूप से सही है कि कोविड के दौरान जो प्रकृति और पर्यावरण के तीनों घटक हैं, चाहे वो जलमंडल हो, स्थल मंडल हो और चाहे वायुमंडल हो, तीनों में प्रदूषण बहुत कम हो गया था, क्योंकि जो प्रदूषण पैदा करने वाले तत्व थे वो सब बंद हो गए थे और न सिर्फ लखनऊ में या उत्तर प्रदेश या भारत में, पूरे विश्व में ठप हो गए थे।
जी, वो सब रुक गए थे, बिल्कुल सही बात, पूरे विश्व में हो गया था।
लेकिन क्या हम इसको फिर से पूरे विश्व की सारी गतिविधियों को रोकने में सक्षम हो सकते हैं? नहीं रोक सकते।
नहीं हो सकता है, बिल्कुल सही
तो अगर हम नहीं हो सकते, क्या हम फिर से दो दिन के लिए पूरे विश्व में रोक सकते हैं कि कोई एयर ट्रैफिक नहीं चलेगा या कोई रोड ट्रैफिक नहीं चलेगा? नहीं हो सकता है।
जी।
तो वो तो एक ऐसी विपदा थी कोरोना पैंडेमिक, जिसमें कि मजबूरी में फोर्सफुली हमको वो मानना पड़ा था, क्योंकि हमारी जान पे आ गई थी।
सर। तो फिर मैं यहीं पे थोड़ा सा टोकूंगा, तो इसका तो मतलब ये हुआ कि कहीं पे भी जो डिटोरेट डिटोरेशन है, जो रेट ऑफ डिटोरेशन है पृथ्वी का, उसको हम लोग भौगोलिक इसको कभी हम ठीक कर ही नहीं सकते।
जी जी नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम जरूरी नहीं है कि सब चीजों को रोकें ही।
जी।
जैसे जिस समय ओजोन में क्षरण हो रहा था तो हमने ऐसे रेफ्रिजरेशन का, ऐसे फ्रिज का, ऐसे कोल्ड स्टोरेज का आविष्कार किया जिससे कि methyl chloride, C H three C L और सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उत्सर्जन नहीं हो रहा था।
हम्म। उत्सर्जन नहीं होता। जी
उसी तरीके से हम ऐसे पेड़ पौधे लगाएं, पेड़ पौधों में बहुत ज़्यादा कमी आई है, पेड़ पौधे लगाएं जो कि ग्रीन हाउस गैसेस को कम करें, कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करें। हम पृथ्वी के ऊपर वो ग्रीन बेल्ट छोड़ें जो कि सूर्य की किरणों को अवशोषित करें।
जी,
हम पृथ्वी के ऊपर जो अभी हम कंक्रीट का जंगल बनाते जा रहे हैं, हम इसको कम करें।
बिल्कुल सही बात है।
मैं ये सदैव बोलता हूं, हमारी दैनिक जो दिनचर्या है, ये दिनचर्या भी ग्लोबल वार्मिंग के लिए तो नहीं, लेकिन जो हमें गर्मी महसूस हो रही है इसका बहुत बड़ा कारण है।
जी जी।
पहले हम ए सी में नहीं रहते थे, हम घर में रहे छत्तीस में, बाहर गए पैंतालीस मिला, हम छह डिग्री का टेम्परेचर सह लेते थे।
हाँ हाँ, सह लेते थे।
अब हम जब घर के अंदर पच्चीस में रह रहे हैं और हाँ और बाहर जब चालीस मिलता है तो वो बीस डिग्री का टेम्परेचर वेरिएशन, हम कहते हैं अरे यार क्या गर्मी है।
हाँ, इक्कीस में रह रहे हैं <laughs> तो हम लोग सह नहीं पाते।
इसी गर्मी में बिना ए सी के आप भी रहे हैं और हम भी रहे हैं।
तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों बात ये है कि वही बात वाली बात है, चाहे वो किसी भी परिप्रेक्ष्य में हो, सहिष्णुता जो है यानी टॉलरेंस, ये बहुत अहम चीज़ है।
जी
यानी कहीं ना कहीं हम अपने सहिष्णुता के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। अगर हम आदी हो जाएं कि भाई उतना ज़्यादा हम लोग कम टेम्परेचर में ना रहें और हम लोग बाहर जाके इसके आदी हो जाते तो वाकई हम लोग को ए सी की जरूरत नहीं पड़ती। उसी के साथ साथ एक चीज़ और है, अचानक हमने मानव रहित चीज़ों की तो बात हम लोगों ने कर ली कि कैसे करके जो है जो ह्यूमन क्रिएटेड है वो एक बात है, लेकिन सर इधर चाहे वो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हो, अचानक जंगलों में आग लगने की एक बहुत बड़ा एक सिलसिला पूरे विश्व में देखा जा रहा है और इससे कई कई जो हमारा जो जो फॉरेस्ट वेल्थ है ये बहुत बुरी तरीके से डिप्रिशिएट कर रहा है, बहुत बुरी तरीके से डिप्लीट कर रहा है। सर इसको कैसे रोका जा सकता है? क्योंकि जंगलों को आग को रोकने के लिए कितनी कोशिशें की जाती है, हर सरकार कोशिश करती है। अमेरिका इसका सबसे ज्यादा, आपने अभी अभी जो रिसेंटली हुआ वो एक बहुत बड़ा हादसा रहा, वहाँ पे कई लोगों को जो है आसपास के गांव खाली कर देना पड़ा और नुकसान तो खैर जंगलों का जो हो रहा है वो तो अलग बात है, जो हमारे इसी पृथ्वी पर सिर्फ हम इंसान ही अकेले नहीं हैं, यहाँ पे बहुत सारे जानवर हैं, उनको सबसे ज़्यादा क्षति पहुँच रही है। धीमे धीमे तेंदुए शहर की तरफ बढ़ रहे हैं क्योंकि जंगलों में तो हम पहुँच चुके हैं। तो इसके विषय में कुछ बताएं प्रोफेसर साहब।
देखिए, हमें ये लगता है कि जो रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट डाटा है उसका हम लोग लगातार प्रयोग कर रहे हैं।
जी जी
जो कुंभ मेले में कितने लोग आए स्नान करने के लिए, इसकी भी गणना अब सैटेलाइट डाटा से ही होती है।
हम्म जी
तो हमें ये लगता है कि सैटेलाइट डाटा चौबीस बाई सेवन वो रिकॉर्डिंग करता रहता है, पिक्चर भेजता रहता है।
जी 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 जी
तो उसके द्वारा हमें तुरंत ही अनुमान ये लगा लेना चाहिए उसका एनालिसिस करके कि किस जगह पे आग लगने वाली है या किस जगह पे आग लगी हुई है।
हाँ,
और हमें लगता है कि जिस समय कि उसकी स्टार्टिंग हो रही हो या हमें ऐसा कोई वेजिटेशन, क्योंकि गीले में उतनी अच्छी आग नहीं लग सकती जितना कि सूखे में, तो जो भी ड्राई फॉरेस्ट हो हमें उसके ऊपर सदैव एक अलर्ट जोन बनाए रखना चाहिए।
बिल्कुल सही बात है, सूखे में होगी। जी
जैसे जब पानी बढ़ता है तो हम बाढ़ के लिए प्रेडिक्शन करते जाते हैं।
बिल्कुल सही बात,
साइक्लोन का देखा होगा आपने कितना अच्छा हम लोग प्रेडिक्शन करते हैं।
बहुत अच्छा हो रहा है इस बात तो, बिल्कुल सही बात है,
साइक्लोन में तो अब मतलब जान हानि का तो कोई हताहत नहीं हो रहा है, ठीक है, हम साइक्लोन को नहीं रोक पा रहे हैं।
सही बात है, सही बात है,
तो ऐसे ही फॉरेस्ट में भी लगातार निगरानी करनी पड़ेगी कि जहाँ पे आग लगने वाली जगहें हैं उसमें हम थोड़ा सा प्रिकॉशन लें। हमें लगता है कि वहाँ पे आर्टिफिशियल प्रेसिपिटेशन वगैरह की भी हमेशा व्यवस्था करनी होगी कि आर्टिफिशियल जी
एग्जैक्टली. अब बात आई प्रेसिपिटेशन की, बिल्कुल सही बात है सर। अब आता हूँ करियर पर, क्योंकि कार्यक्रम का नाम करियर काउच है, तो आ, मैं सर थोड़ा सा जानना चाहूँगा कि करियर के तौर पर एक Geology में इंटरेस्ट रखने वाला बच्चा, क्योंकि इंटरमीडिएट तक उसको बेसिकली Geology के बारे में कोई चीज पता नहीं होती, तो फिर इंटरमीडिएट में आने के बाद, ट्वेल्थ में आने के बाद एक बच्चे को बहुत दिक्कत होती है ये सोचने में क्या Geology उसके लिए परफेक्ट सब्जेक्ट होगा, उसके लिए करियर बिल्डर प्रोग्राम होगा।
जी नहीं पता है। वैसे तो जो भी बच्चे मेहनती हों उनके लिए कोई भी सब्जेक्ट और सारा का सारा सब्जेक्ट अच्छा है, लेकिन तब भी जिनका रुझान पृथ्वी के तरफ हो, जिनका रुझान मौसम के तरफ हो, प्रकृति के तरफ हो, हमें लगता है Geology से अच्छा कोई सब्जेक्ट नहीं हो सकता।
जी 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 जी
हमें जैसे मैंने बताया ही, आपने बताया, आर्कटिक जाने का मौका मिला, पूरा विश्व घूमने का मौका मिलता है, नदियों पहाड़ों को देखने का मौका मिलता है।
जी
जहाँ पे लोग घूमने के लिए जाते हैं वहाँ हम काम करने के लिए जाते हैं। इससे अच्छा कौन सा विषय हो सकता है।
<laughs> बिल्कुल सही बात है।
सारी नदियों के किनारे चलने का सौभाग्य मिलता है, पहाड़ों पे जाने का सौभाग्य मिलता है।
लेकिन सर ये सौभाग्य मिलता कितने लोगों को है, प्रश्न ये भी तो है, कितने लोग हिमाद्री गए?
नहीं, कम लोगों को मिलता है, लेकिन लेकिन वो बच्चे जो इंटरमीडिएट पास कर रहे हैं हमारा वो वो ध्यान रखें, जिन जिन विश्वविद्यालयों में भूविज्ञान है, लखनऊ विश्वविद्यालय में है, आगरा विश्वविद्यालय में है, झांसी विश्वविद्यालय में है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में है, बी एच यू में है, अब तो फैजाबाद में भी खुल गया है, वो वहाँ पे अप्लाई करें। अगर देश में देखेंगे तो वेबसाइट पे जाइए, दिल्ली यूनिवर्सिटी में है, जे एन यू में है, आप जाइए वहाँ पे अप्लाई कीजिए। और हमें ये लगता है कि ग्रेजुएशन जैसे ही आपने किया और पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद से geological survey of India, U P S C की नौकरी, O N G C, atomic mineral division, ये बहुत सी coal mines, directorate of geology and mining, ground water directorate, state ground water, इतनी चीज़ों में भरमार लगी हुई है जहाँ पे कि आप Geology पढ़ने के बाद से जा सकते हैं।
बिल्कुल सही बात है। जी जी
उसके बाद बहुत से ऐसे वैज्ञानिक संस्थान हैं, बी एस I P है, वाडिया इंस्टीट्यूट ऑफ हिमालयन Geology है, एन जी आर आई है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी है, अंटार्कटिका रिसर्च सेंटर है, जहाँ पे कि आप साइंटिस्ट बन सकते हैं।
जी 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 जी
तो इसमें एकेडमिक्स में भी आप जा सकते हैं, इसमें आप नॉन एकेडमिक्स में एडमिनिस्ट्रेशन में भी जा सकते हैं, और इसमें आप चाहें अगर इन दोनों जगह ना जाना चाहें तो आप एन जी ओ वगैरह के माध्यम से भी देश की सेवा कर सकते हैं।
जी जी
तो बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है ये बच्चों के लिए, आप बहुत अच्छा लगता है, पढ़ने में मन लगता है और बहुत ही रुचिकर विषय है ये।
जी। लेकिन सर अ, क्योंकि इस लाइन में थोड़ा जो प्राइवेट की जो श्रेणी होती है वो बहुत लिमिटेड है, वो बहुत सीमित होती है। इसमें ज़्यादातर अगर आप देखेंगे तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, अ, कुछ एन जी ओज होते हैं जो कि इसमें हिस्सेदारी करते हैं, लेकिन वो रिसर्च वर्क तक सीमित रहते हैं, उससे ऊपर नहीं बढ़ पाते। तो ओपनिंग के विषय में बताएं सर, ओपनिंग इसमें कितनी है?
देखिए, जो गवर्नमेंट सेक्टर, बहुत ही अच्छा आपने पूछा, गवर्नमेंट सेक्टर में तो ओपनिंग है ही है।
जी जी
अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो प्राइवेट सेक्टर भी ऑयल इंडस्ट्रीज, ऐसा नहीं कि सिर्फ ओ एन जी सी ही कर रहा है, बहुत सी ऐसी प्राइवेट ऑयल कंपनीज हैं इंटरनेशनली जो कि बहुत अच्छा पैसा देती हैं और Geology वाले बच्चों को अपने यहाँ ले लेती हैं।
जी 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 जी
हमारे यहाँ से खुद ही बहुत से बच्चे प्राइवेट ऑयल कंपनी में काम कर रहे हैं, खदान वाले, माइंस वाले लेके चले जाते हैं, तो ये माइंस वाले सीमेंट फैक्ट्री वाले ले लेते हैं।
जी जी
तो प्राइवेट में भी अब समय के साथ साथ जो परिस्थितियाँ बदली हैं उसमें प्राइवेट में भी एवेन्यूज आए हैं Geology के।
जी आए हैं। और मुझे जहां तक दिख रहा है जो आपने जैसे कही, तो इसमें इंटर्नशिप की अ, शायद रोल बहुत होती होंगी, इंटर्नशिप बहुत सारे आते होंगे और और स्कॉलरशिप्स और इसके भी दायरे बहुत हैं।
आ, निश्चित रूप से ये जी बहुत हैं।
जी।
इंटर्नशिप करने के लिए बच्चे तमाम नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूशन में जाते हैं, बहुत ही दूसरे यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, दूसरे संस्थानों में जाते हैं, ओ एन जी सी वगैरह में भी इंटर्नशिप करते हैं।
हम्म हम्म जी जी
और इंटर्नशिप के दौरान ही बच्चे का एक रुझान इस विषय की तरफ हो जाता है और वो बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं कि वो एम एस सी करते करते ही कई ऑयल कंपनी से अपने लिंक बना लेते हैं और जैसे ही एम एस सी करते हैं वो कहीं ना कहीं ऑयल कंपनी में चले जाते हैं।
बिल्कुल सही बात है,
तो अब प्राइवेट में भी इसको बढ़ गया है Geology विषय का और बच्चे प्राइवेट में भी जाने लगे हैं।
बिल्कुल सही बात। दोस्तों ये बहुत अहम चीज़ है जब हम बात करते हैं कि ओपनिंग्स कितनी हैं। अगर हम करियर अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें तो कोई भी एक अगर हम सब्जेक्ट चूज़ करते हैं तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि उसमें करियर अपॉर्चुनिटीज़ कितनी जगह आती हैं। शायद बहुत से लोगों को अभी भी ये बात समझ में नहीं आती होगी, नहीं समझते होंगे, विशेषकर वो देश जिनको कि लगातार ये परिवर्तित होते होने वाले वायुमंडल से जो चिंता, यानी जो जिस तरीके से समुद्र का जल स्तर बढ़ रहा है उसमें कई आइलैंड्स को डूब जाने का खतरा है, कई देश लुप्त हो जाने के करीब पहुंच सकते हैं। तो ऐसे कई देश जैसे जापान जैसे देश, इन्होंने इसके ऊपर स्पेशल रिसर्च वर्क बहुत तेजी से इसके ऊपर काम कर रहे हैं। यहाँ तक कि शायद आपको न पता हो, उन्होंने अपने फाउंडेशन को, एंटायर लैंड फाउंडेशन को कैसे करके परिवर्तित करके ऊपर किया जा सकता है, उसके लिए वो आर्टिफिशियल उस तरीके से ग्राउंड वर्क पूरा बना रहे हैं। और इसके लिए भी बहुत सारे लोगों को, चाहे वो इंडिया से हो चाहे अब्रॉड से हो, उनको इसमें भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। सर, अब आते हैं एक बहुत अहम बात पर। अगर हम भारत के बारे में बात करें, ऑल ऑफ अ सडन हमने देखा कि जो साइक्लोन्स की जो मार है, ये हमारे जो तटीय क्षेत्र हैं इनके ऊपर हमेशा मंडराने लगी हैं। कभी आम्फान, कभी कुछ, कभी कुछ, हर तरीके से। आम्फान अभी अभी वेस्ट बंगाल में ये उससे काफ़ी लोग प्रभावित हुए। तो हर बार तूफान से इतना ज़्यादा इतनी ज़्यादा समस्याएं आ रही हैं। आपको नहीं लगता यहाँ पे जो हम लोग बार बार कहते हैं कि पी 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 पर इतने सारे प्रोजेक्ट्स चलते हैं, अब वो टाइम आ चुका है, वो समय आ चुका है कि प्राइवेट प्लेयर्स और इसमें आए, इसमें घुसें। तटीय क्षेत्र में इतना काम हो सकता है जिसको अगर देखा जाए तो अभी हम लोग एड नहीं कर पा रहे हैं, अभी भी हम लोग लोगों की जान नहीं बचा पा रहे हैं और पूरा का पूरा देश प्रभावित हो जाता है। दोस्तों, सर, इसमें जियोलॉजिकल सर्वे का, पी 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 के हिस्सेदारी का, इसको आप कैसे एक प्लानिंग के तौर पर देखते हैं, कैसे हम लोग इसके ऊपर काम कर सकते हैं?
देखिए, पहली चीज़ तो मैं ये बता दूं कि ये जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है तो हम जलवायु परिवर्तन के संक्रमण काल से गुजर रहे हैं, और जलवायु परिवर्तन के संक्रमण काल में मौसम के असामान्य व्यवहार देखने को मिलते हैं।
जी जी जी
जो पंद्रह जून तक मानसून आ जाता था, आप देखिए जुलाई, हाँ, लेकिन अभी मानसून नहीं आया, क्योंकि वो जो मौसम का असामान्य व्यवहार हमें देखने को मिलता ही मिलता है संक्रमण काल से जब हम जलवायु परिवर्तन के गुजरते हैं।
पूरा बीत जा रहा है, सही बात है। जी जी
हुआ क्या है, ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो समुद्र का सरफेस का टेम्परेचर है, जिसको एस एस टी बोलते हैं, सी सरफेस टेम्परेचर, वो बढ़ गया है।
जी जी जी
अब उसके बढ़ने के कारण जब वहां पर टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो दबाव कम हो जाएगा, और जब दबाव कम हो जाएगा तो साइक्लोन बनने की पूरी प्रक्रिया बन गई।
जी जी
तो आप देखे होंगे कि चक्रवात पिछले कुछ दशकों में जितने आए हैं, इतने तो हम लोगों ने अपने बचपन में सुने ही नहीं थे कि इतने चक्रवात आए हों।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
तो ये जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है और जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जिसके कारण कि समुद्र के सतह का जो तापक्रम बढ़ गया है, जिसके कारण वहां का जो दबाव कम हो गया है, जिसके कारण कि समुद्र तटीय क्षेत्रों में चक्रवात आने की प्रक्रिया बढ़ गई है।
जी। ये जो एल नीनो और एल नीना जो कंडीशंस जो बनती हैं, ये शायद इसी की कुछ
जी जी एल नीनो और लानीना ये तो आ, अमेरिका में जो साउथ अमेरिका है उसके पेरू कोस्ट से ओरिजिनेट होती हैं, और ये हमारे मानसून को प्रभावित प्रभावित करते हैं।
जी जी प्रभावित करते हैं जी,
कभी मानसून को कम कर देती हैं, कभी मानसून को तेज कर तेज कर देती हैं।
मानसून को बढ़ा देते हैं जी
इस समय हम देखें तो जो स्पोरेडिक रेन हो रही है, कहीं बरसात हो रही है, कहीं बरसात नहीं हो रही है।
हम्म लानीना का बहुत बड़ा हाथ है।
इसमें लानिना का भी थोड़ा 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 बहुत हाथ है, और जो चक्रवात आ गया था बंगाल की खाड़ी में कि जो उसके पास मॉइस्चर था वो समाप्त हो गया था, और कहीं ना कहीं पोल्यूशन भी जिम्मेदार है, क्योंकि इतना एरिजोल्स है, एरिजोल्स जो होते हैं जो धूल के कण, इसी पे पानी चिपकता है और फिर वो जब सेचुरेट होता है तो बरसात होती है।
जी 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 हाँ जी
अब इतने ज़्यादा एरिजोल्स बढ़ गए हैं, इतने ज़्यादा पोल्यूटेंट्स हो गए हैं P M one, two point five, P M ten वायुमंडल में, कि ये भी मतलब आप समझिए कि मानसून के डिले होने का एक मुख्य कारण है।
ji ji एक बहुत बड़ा कारण बन जाती हैं।
जी।
जी सर, इसी के साथ साथ इसका बहुत बड़ा फर्क फर्क जो है वो क्रॉप्स पर पड़ने लग गई हैं। हमारे यहाँ जो खेती हो रही है, किसानों को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो, होने लगी है। तो यहाँ तक कि जो एग्रीकल्चरल साइंस के जो बच्चे हैं, मुझे ख्याल से क्या अब जरूरत नहीं लगता कि एग्रीकल्चरल साइंस के बच्चों के लिए Geology एक बहुत ज़्यादा मस्ट होने का चल रहा है।
<laughs> बहुत अच्छा आपका ये प्रश्न है कि एग्रीकल्चर और मानसून, एक एक अर्थशास्त्री थे इंग्लैंड के, ब्लैंकेट नाम था उन्होंने।
जी जी
ब्लैंकेट ने यह कहा था, जिस समय कि ब्रिटिश इंडिया था, उन्होंने कहा था कि भारत की खेती मानसून के साथ एक जुआ है।
जी जी
इतने साल बाद भी ब्लैंकेट जो एक अर्थशास्त्री थे ब्रिटिश के, उनका ये कोटेशन अभी भी सही है।
बहुत बड़ी बात, सही बात,
आप देखिए कि धान की रोपाई होने वाली है, लोग लोग नहीं रोप रोपाई कर पा रहे हैं, धान धान की बुआई नहीं कर पा रहे हैं, तो भारत की खेती अभी भी मानसून के साथ एक जुआ है।
एग्जैक्ट। जी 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 जी
तो हमें ये लगता है कि जो जो एग्रीकल्चर साइंटिस्ट हैं, निश्चित रूप से उनको ये कहा जाता है और उनको जानकारी होती भी है, एक क्रॉप वेदर कैलेंडर बनाने की बात होती है जिसके द्वारा कि उनको ये जानकारी रहे कि अभी मौसम ये है तो हम ये फसल बो सकते हैं, ये मौसम अगर होने वाला है तो हमको ये फसल बोना चाहिए, अगर बरसात कम हो तो ड्राई लैंड क्रॉप, बरसात ज़्यादा हो तो वेटलैंड क्रॉप की बात की जाती है।
जी जी जी। लेकिन सर क्रॉप्स की तो हमको ज़रूरत पड़ती रहेगी, ऐसा हो नहीं सकता कि हमको अनाज की ज़रूरत ना पड़े और हम किसी और चीज़ को खा पी के अपनी जो ज़िंदगी जो है वैसी चलाते रहें। तो ज़रूरतें हैं, लेकिन उसी के साथ साथ एक छोटे एक छोटे सी चीज़ जो हमारे दिमाग में और आती है और कई ऐसे सवाल हैं, क्योंकि जब हम लोग जियो साइंस की बात करते हैं तो इतना ह्यूज टॉपिक है कि समझ में नहीं आता किस बात को उठाएं और किसको ना उठाएं। सर, दुबई जैसा एक देश आज के दिन में वहाँ पे भी बारिश होने लगती है, उन्होंने वहाँ पे यहीं से मिट्टी तक वहाँ पे ले जाके उन्होंने वहाँ पे ग्रीनरी प्रोड्यूस करना शुरू किया, उन्होंने वहाँ पे रेन सीडिंग कराई। और आज के दिन में मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ जब मैं दुबई गया, जब मैंने रेगिस्तान में पानी बरसते देखा। तो तो जी हाँ दोस्तों, अगर कोशिश किया जाए तो रेगिस्तान में भी पानी बरसाया जा सकता है, वहाँ पे भी पेड़ उग रहे हैं और आज उनसे देख के हमें सीखना चाहिए। सर, ये रेन सीडिंग इतनी ज़्यादा अगर प्रभावी है तो क्या हम अपने देश में इसको क्यों नहीं लागू कर पाते हैं और ठीक तरीके से उसको विद प्लान क्यों नहीं कर पा रहे हैं?
specially at the times of partial droughts?
देखिए, जो रेन सीडिंग की बात है, हम इसको कर तो सकते हैं लेकिन बहुत लार्ज स्केल पे नहीं कर सकते हैं।
जी, ओके,
जैसे अगर वायुमंडल में ऑक्सीजन हमको नहीं मिल रही है तो हम ये कहें कि हम फैक्ट्रीज में बना के और ऑक्सीजन वायुमंडल में डाल दें, ये नहीं हो सकता।
नहीं कर सकते। जी
तो जो आर्टिफिशियल रेन की बात कही जाती है सिल्वर आयोडाइड और सिल्वर ब्रोमाइड के द्वारा, वो बहुत ही तात्कालिक है और बहुत कम समय के लिए होती है।
जी जी।
ऐसा नहीं है कि उसके द्वारा हम पूरा का पूरा मानसून सीजन ही अपना खींच ले जाएं।
जी।
जैसे हमने ए सी के द्वारा बाहर बहुत गर्मी है, इस रूम को तो ठंडा कर लिया है, एक हो सकता है कि हम माल को ठंडा कर ले जाएं, एक हॉल को ठंडा कर ले जाएं, लेकिन पूरे लखनऊ और पूरे उत्तर प्रदेश को ठंडा कर दें, ये ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि प्रकृति के आगे मानवीय प्रक्रियाएं एकदम बौनी हैं।
जी। हाँ जी, ऐसा नहीं हो सकता। सही बात है, बिल्कुल सही बात
और मैं ये मान के चलता हूं कि प्रकृति पर्यावरण का वही भाग है जो मानव नियंत्रण से परे है, और इसीलिए सारी की सारी प्राकृतिक आपदाएं आज भी उनसे होने वाले नुकसान को हम कम कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि हम बाढ़ अब आएगी नहीं हमने रोक दिया, चक्रवात आएगा ही नहीं हमने रोक दिया, वो तो आएगा ही क्योंकि वो प्रकृति है, प्रकृति है।
है, बिल्कुल जी। हाँ, वो नहीं हो सकता, वो वो तो आनी आनी है, वो हाँ, वो प्रकृति है, वो प्रकृति है, बिल्कुल सही बात है।
जी।
सर, मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने हमारे बच्चों को, हमारे छात्रों को, जो हमारे दर्शक हैं, आपने उनको मुख्यतः इतना Geology के बारे में, आपने जियो साइंसेस के बारे में इतनी डीप जानकारी दी, इतनी गहरी जानकारी आपने यहाँ पे दी। आ, दोस्तों, बात ये नहीं है कि जियो साइंसेस की तरफ सिर्फ आपका रुझान कैसा है, बात यह है जब आप समझने लगते हैं कि इस सब्जेक्ट को पढ़ने से हमारा जो जो करियर की जो केटरिंग होगी, जो हम करियर से जो केटर कर सकते हैं, उस किस इंडस्ट्री को केटर कर सकते हैं, उसको हम हमारी ओपनिंग्स कैसे होंगी, वो कौन कौन सी संस्थाएं हैं जहां पे हम जाके जुड़ सकते हैं, वो कौन सा कार्यक्रम होगा जिसके साथ हम जुड़ के कौन से बदलाव ला सकते हैं, तो तब आपका रुझान उस सब्जेक्ट के प्रति और बढ़ेगा। और यही कोशिश रहती है careercouch की और careercouchguru की कि हम बारंबार आपके सामने उन सब्जेक्ट्स के उन पहलुओं को उठाएं जिनके बारे में शायद आपको कम मालूमात हो, लेकिन जब आप अपनी करियर प्लानिंग करें तो ये सारे नॉलेज, ये सारा डेटा, ये अपने आप को एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन देने के काम लाए, so that you are able to make an informed decision while choosing your career. तो ऐसे कई और सवालों के साथ और ऐसे कई विषयों के साथ हम बार बार हर हफ्ते आपके पास आते रहेंगे, ऐसा हमारा वादा है। तो देखना ना भूलिए careercouchwithshubhankar हर रविवार रात नौ बजे, ओनली ऑन prime TV.